जय हिंद स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। अब आप लोगों का दो एग्जाम बचा है, monetary and financial institution और लैंग्वेज पेपर, ठीक है। तो ज़्यादा समय नहीं है, इसलिए मैं थोड़ा फास्ट में वीडियो अपलोड कर देता हूं और आप लोग एक एक वीडियो को देख लें। क्योंकि अब दो साल से जो मैं ट्रेंड देख रहा हूं ना, तो क्वेश्चंस एक एक लाइन पढ़ के उसमें से उठा के देता है। जो भी क्वेश्चन सेट करते हैं बहुत दिमाग लगा के क्वेश्चन सेट कर रहे हैं, इसलिए आप लोगों को थोड़ा ज़्यादा पढ़ना होगा, ठीक है। लेकिन अब तो समय बहुत कम है, तो हम कोशिश करेंगे जो बुक से भी जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस वो जो हो वो भी अपलोड कर देते हैं, और गेस पेपर से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो वो भी अपलोड कर देते हैं, ठीक है। अभी तो मैं आपको एक एक पॉइंट ये बुक से ही है, ठीक है, इसको ध्यान से समझ लीजिए, सुन लीजिए एक तो बार, ठीक है। बहुत बच्चे ऐसे होते हैं जो पढ़ते नहीं हैं, देखते नहीं हैं, उन्हें लगता है जो मतलब एक ही रोज़ में या दो ही रोज़ में हम टॉप कर जाएं, तो ऐसा नहीं है। आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना, आपको समझना पड़ेगा, तभी जाके आपसे कुछ संभव है। चलिए, तो मुद्रा के परिमाण सिद्धांत का विनिमय समीकरण किसने दिया? मुद्रा के परिमाण सिद्धांत का विनिमय समीकरण किसने दिया? तो यह फिशर ने दिया था। आगे फिशर का समीकरण क्या था? तो M V is equal to P T, M V is equal to P T, ये फिशर का समीकरण है, ठीक है। आगे जब मुद्रा की पूर्ति में वृद्धि होती है, जब मुद्रा की पूर्ति में वृद्धि होती है तो वस्तुओं के मूल्य में क्या हो जाते हैं? तो मुद्रा की पूर्ति में वृद्धि होते हैं तो वस्तुओं के मूल्य बढ़ जाते हैं। ये ध्यान रखिए, ये ऑप्शन में रहेगा बढ़ जाते हैं, घट जाते हैं, ऐसे करके। विनिमय समीकरण जो है एम वी बराबर पी टी, तो उसमें भी का मतलब क्या है? तो भी का मतलब होता है मुद्रा की चलन शक्ति। आगे फिशर के समीकरण के अनुसार मुद्रा, फिशर के समीकरण के अनुसार, क्योंकि देखिए चैप्टर का नाम है फिशर का मुद्रा परिमाण का सिद्धांत, तो फिशर के समीकरण के अनुसार मुद्रा तथा साख मुद्रा के बीच एक क्या है, कौन सा संबंध है? तो एक निश्चित संबंध है। फिशर के समीकरण के अनुसार मुद्रा और साख मुद्रा के बीच में, मुद्रा और साख मुद्रा के बीच में क्या है? तो एक निश्चित संबंध है। आगे है मुद्रा के मूल्य में परिवर्तन, स्फीति तथा अपस्फीति। देखिए मुद्रा स्फीति क्या होता है, इन्फ्लेशन क्या होता है? मुद्रास्फीति या महंगाई किसी अर्थव्यवस्था में समय के साथ विभिन्न माल और सेवाओं की कीमतों में होने वाले एक सामान्य बढ़ोतरी को कहा जाता है। मुद्रास्फीति को महंगाई भी हम बोल सकते हैं, ठीक है ना। मुद्रास्फीति या महंगाई किसी अर्थव्यवस्था में समय के साथ विभिन्न माल और सेवाओं की कीमतों में होने वाले एक सामान्य बढ़ोतरी को कहा जाता है। एक सामान्य बढ़ोतरी अगर किसी गुड्स और सर्विस में होता है तो इन्हें हम लोग बोलते हैं इन्फ्लेशन, यानी कि मुद्रास्फीति। मुद्रा की वृद्धि यानी कि महंगाई बढ़ना, सामान्य बढ़ोतरी जिसे हम कह सकते हैं, ठीक है ना, किसमें, तो माल और सेवाओं, ये मुद्रास्फीति होता है। जब सामान्य मूल्य बढ़ते हैं तब मुद्रा की हर इकाई की क्रय शक्ति में कमी होती है। ये एक पॉइंट हो गया। जब सामान्य मूल्य बढ़ते हैं, जब सामान्य मूल्य बढ़ते हैं तब मुद्रा की हर इकाई की क्रय शक्ति में कमी हो जाती है, ठीक है। मुद्रास्फीति के ऊंचे दर या अतिस्फीति की स्थिति जनता के लिए बहुत हानिकारक होती है। मुद्रास्फीति का जब ऊंचा दर हो जाता है, जैसे महंगाई बढ़ जाएगा तो जनता के लिए हानिकारक तो होगा ही, ठीक है ना, और निर्धनता फैलाने का काम करते हैं। जैसे महंगाई बढ़ेगा तो गरीबी बढ़ जाएगी, ये आप लोग समझ ही रहे होंगे, ठीक है। यह स्थिति अर्थव्यवस्था की तुलना में आवश्यकता से अधिक पैसा छापने से जन्म लेती है। यह स्थिति होता कब है? जब तुलना, जब आवश्यकता से अधिक पैसा छाप दिया जाता है तब यह मुद्रास्फीति का जन्म होता है। तो मैं इसमें आपको समझा रहा हूँ, ये पढ़ा रहा हूँ। देखिए यहाँ से आपको कोरिलेट करना है, आपको समझना है। जो नहीं पढ़ने वाले बच्चे हैं वो समझ ही नहीं पाएंगे, क्योंकि आपको यहाँ से समझकर उत्तर लिखना होता है। जो इसमें लाइन रहता है ना, यहाँ तो हम ऐसे नहीं दे रहे हैं एक क्वेश्चन उसका चार ऑप्शन, जैसे बहुत हम एक दो यूट्यूब को देख वाले देखे हैं, वो क्वेश्चन गेस से फोटो खींच लेता है और उस पर option A, option B, option C, option D, उसमें से कोई एक आंसर बता देता है जो गेस में दिया होता है। गेस में गलत भी आंसर दे दिया होता है। तो उन्हें किन्हीं किन्हीं जो बेवकूफ़ किस्म के स्टूडेंट्स होते हैं उन्हें वह अच्छा लगता है, जबकि पढ़ाई जो है वो नोट्स में होता है। चाहे आप यूपीएससी करने के लिए जाएंगे, बीपीएससी करने के लिए जाएंगे, तो वहाँ पे नोट्स का महत्व होता है। ये ऑप्शन टिक करने वाला ऑप्शन बेहतर नहीं है, ठीक है। तो यहाँ आप समझिए, फिर उसको ध्यान से क्वेश्चन पढ़िएगा और फिर आंसर करिएगा। मुद्रास्फीति वह अवस्था है जिसमें क्या होता है, तो सामान्य कीमत स्तर बढ़ता है। देखिए आपको मैं पहले ही पढ़ा दिया हूं, महंगाई या मुद्रास्फीति हुआ है जब सामान्य बढ़ोतरी हो जाता है, वो किसमें, तो माल और सेवाओं के मूल्य में। यहाँ पे देखिए सामान्य कीमत स्तर बढ़ता है। और दूसरा है क्या, मुद्रा की क्रय शक्ति घट जाती है। ये ऑप्शन होगा नहीं तो ये होगा, और ये तीनों हो जाएगा तो फिर आंसर ऑल ऑफ this हो जाएगा। मुद्रास्फीति अन्यायपूर्ण है, मुद्रास्फीति अन्यायपूर्ण है तो अवस्फीति अनुपयुक्त, यह किनका कथन है? मुद्रास्फीति अन्यायपूर्ण है और अवस्फीति जो है अनुपयुक्त है, यह कथन किन्स का है। किन्स ने कहा है जो मुद्रास्फीति जो है वो अन्यायपूर्ण है, मुद्रास्फीति जो है वो क्या है, अन्यायपूर्ण है, लेकिन अवस्फीति क्या है, अनुपयुक्त है। तो यह कथन किन्स का है, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग, मुद्रास्फीति की दशा में किन नियोक्ताओं का लाभ होता है, यानी कि जब मुद्रास्फीति होता है ना, मुद्रास्फीति होता है, महंगाई होता है, तो किन नियोक्ताओं को प्रॉफिट हो जाता है, तो समता अंशधारी यानी कि इक्विटी शेयर होल्डर जो होते हैं ना उनको प्रॉफिट हो जाता है। आगे है, मुद्रा संकुचन को रोकने का एक महत्वपूर्ण उपाय क्या है? मुद्रा संकुचन को रोकना आप चाहते हैं तो आप कौन सा उपाय करेंगे, तो अवमूल्य, ये एक उपाय होता है, ठीक है। आगे है, मुद्रास्फीति वह स्थिति या अवस्था है जिसमें मुद्रा का मूल्य गिरता है और वस्तुओं के मूल्य बढ़ते हैं। यह कथन किनका है? क्रॉथर। हम सभी जानते हैं जब वस्तु के मूल्य बढ़ते हैं ना तभी ना महंगाई होता है। जैसे पेट्रोल का दाम है अभी बढ़ गया, पहले मिलता था बिरासी में, अब मिल रहा है एक सौ आठ दस में, तो महंगाई बढ़ गया। गैस सिलेंडर पहले मिलता था मान लीजिए पाँच सौ रुपये में, अब मिल रहा है बारह सौ रुपये में। तो इसी को तो महंगाई कहते हैं, इसी पे हल्ला होता है, महंगाई बढ़ गया फलाने सरकार में, ठीक है। तो मुद्रास्फीति वह स्थिति या अवस्था है जहां मुद्रा का मूल्य गिर जाता है, पैसा का कोई वैल्यू नहीं। अभी आपके पास एक लाख रुपया है और मार्केट जाएंगे तो आपका सारा खर्च हो जाएगा, सामान आपको कम मिलेगा क्योंकि वस्तु का मूल्य बढ़ जाता है और मुद्रा का मूल्य गिर जाता है। आप यहाँ समझ लीजिए, याद रखने के लिए तो आपको एक दो एग्जाम्पल जब देंगे तभी आपको याद होगा। तो मैं कोशिश करता हूँ जो आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊं ताकि आपको समझने में कोई परेशानी ना हो। अब स्फीति क्या होता है, मुद्रा स्फीति तो समझ, अब स्फीति समझते हैं। देखिए, वस्तुओं और सेवाओं के सामान्य मूल्य के स्तर में गिरावट है। अपस्फीति तब होता है जब वार्षिक मुद्रास्फीति की दर शून्य प्रतिशत की दर से भी नीचे गिर जाती है। अपस्फीति कब होती है? तो वस्तु और सेवाओं के सामान्य मूल्य के स्तर में गिरावट हो जाता है, ठीक है। तो अपस्फीति का उत्पन्न हो जाता है यहाँ पे। चलिए आगे है मुद्रा संकुचन। मुद्रा संकुचन को रोकने का एक महत्वपूर्ण उपाय क्या है? तो अमूल्य तो आपको पहले भी मैं बता चुका हूं। मुद्रा संकुचन को दूर करने के लिए केंद्रीय बैंक कौन सा उपाय करती है? यानी कि अगर मुद्रा संकुचन को हमें दूर करना है, मुद्रा संकुचन को हटाना है, तो इस स्थिति में केंद्रीय बैंक कौन कौन स्टेप्स लेते हैं? पहला तो बैंक दर में जो है वो कमी कर देते हैं। फिर आगे है प्रतिभूतियों का क्रय कर लेते हैं और उपभोक्ता साख में क्या करता है तो वृद्धि कर देता है। इन सभी स्टेप्स से मुद्रा संकुचन को दूर किया जा सकता है, ठीक है। आगे है मुद्रा का सृजन। चलिए देखते हैं। वाणिज्यिक वाणिज्यिक बैंकों के पास जमा निक्षेपों के आधार पर वे अपने ग्राहकों की सुविधा प्रदान करते हैं। किसकी? तो ऋण की और एडवांस की। लोन और एडवांस, ये दो व्यवस्था करता है। वाणिज्यिक बैंकों के पास जमा निक्षेपों के आधार पर, वाणिज्यिक बैंक के पास जो जमा निक्षेप होता है उससे अपने ग्राहक का कौन कौन सुविधा प्रदान करता है? तो वो या एक तो ऋण की सुविधा प्रदान कर देती है, दूसरा एडवांस की। चलो आगे है, बैंक अपने ग्राहकों को सुविधा प्रदान करता है क्या क्या? तो बैंक अपने ग्राहकों को बैंक ओवरड्राफ्ट, अधिक पैसा निकालने की सुविधा दे सकता है। दूसरा विकर्स की। चलिए आगे हम लोग देखते हैं व्यापारिक बैंकों के सिद्धांत तथा व्यवहार। देखिए भारत का सबसे बड़ा जो व्यावसायिक बैंक है ना वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। भारत का सबसे बड़ा व्यावसायिक बैंक है वो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। भारत का सबसे बड़ा व्यावसायिक bank SBI, State Bank of India. देखिए एसबीआई से जुड़े कौन कौन क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकते हैं। पहला, इनका स्थापना कब हुआ था? तो 1 जुलाई 1955 को। ध्यान से समझिएगा, पहले इस इस बैंक का नाम था इंपेरियल बैंक, ठीक है, ये बन गया एसबीआई। मैं यहाँ यहाँ पे मैं एक एक तथ्य को समझा रहा हूँ, समय चूंकि कम है, नहीं तो इस बात को आप दो बार तीन बार पढ़ते तब जाके बहुत सारी बातों को हम एक छोटे से वीडियो में समझा रहे हैं ताकि आपको आ, कम टाइम में अधिक तैयारी हो जाए और ये तुरंत में हो नहीं जाएगा, एक दो बार आपको वीडियो देखना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको कैसा लगता है जरूर बताइए, क्योंकि आपका जो कमेंट होता है ना वही हमारे लिए मोटिवेशन का काम करता है। हम कितना भी बिजी शेड्यूल क्यों ना हो, मैं आप लोगों के लिए टाइम निकालता हूँ, वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। और आपको अच्छा लगे तो आप अपने फ्रेंड्स से जरूर इसे शेयर कीजिएगा। आप कॉलेज में एग्जाम देने के लिए जाते हैं वहाँ भी बात कीजिएगा। एक स्टूडेंट आज बोला था सर आपका वीडियो तो हमारे कॉलेज में जितने भी स्टूडेंट्स हैं सबको पता, पता है, तो आप बताइएगा तो अच्छा रहेगा, ठीक है। चलिए, इनका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? मुंबई में। स्थापना एसबीआई का कब हुआ? एक जुलाई उन्नीस सौ पचपन का। पहले इस बैंक का क्या नाम था? तो इंपेरियल बैंक, जो बाद में एसबीआई बन गया, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है। व्यापारिक बैंकों के सिद्धांत और व्यवहार, तो ये आपको तो पता चल गया होगा। भारतीय रिजर्व बैंक का स्थापना कब हुआ? एक अप्रैल 1935 को। Reserve Bank of India RBI, Reserve Bank of India कब स्थापित हुआ? एक अप्रैल 1935 को। राष्ट्रीयकरण कब हुआ? एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। इसका जो हेड क्वार्टर है, हेड ऑफिस जो है वो कहाँ पे है? मुंबई में, ठीक है। भारतीय रिजर्व बैंक का जो लेखा है ना वो एक जुलाई से तीस जून होता है। यहाँ समझ, ये समझ लीजिए बहुत का होता है एक अप्रैल से इकतीस मार्च, लेकिन भारतीय रिजर्व बैंक का जो लेखा वर्ष है वो एक जुलाई से शुरू होता है और तीस जून को खत्म होता है। भारतीय रिजर्व बैंक का जो लेखा वर्ष है वो एक जुलाई से प्रारंभ होता है, तीस जून को खत्म होता है। भारतीय रिजर्व बैंक का स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस। इनका राष्ट्रीयकरण कब हुआ? तो एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। इसका हेड ऑफिस कहाँ पे है? मुंबई में, ठीक है। आरबीआई का कौन कौन काम है? तो देखिए आरबीआई का काम है करेंसी नोट का निर्गमन। करेंसी देखिए उस पर लिखा रहता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो आरबीआई का कार्य है करेंसी नोट का निर्गमन। फिर सरकारी बैंकों का काम करना, बैंकों का बैंक, आपको ऐसा क्वेश्चन बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है? तो यहाँ पे आरबीआई हो जाएगा। देखिए जो समझने वाले नहीं होंगे उन्हें समझ में नहीं आएगा। जब आप गेस पेपर को खोलेंगे और देखेंगे तो वहां पे क्वेश्चन रहता है बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है, तो उसका आंसर हो जाएगा आरबीआई। हम यहाँ पे आपको कैसे समझा रहे हैं, आरबीआई का कौन सा काम है? तो करेंसी नोट का निर्गमन, सरकारी बैंकर का काम करना, बैंकों का के बैंक का काम करना। तो कि आपको जो बैंकों का बैंक किसे कहा जाए तो आरबीआई। तो आपको तो यहाँ पे समझना पड़ेगा ना, जो इस प्रश्न का उत्तर यही होगा, आरबीआई होगा। तो आप ढूंढते रहते हैं जो डायरेक्ट तुक्का मारने वाला, तो आपको कहाँ से समझ में आएगा? आपको समझने की बात है, ये समझने की चीज है। तो आरबीआई का काम है करेंसी नोट का निर्गमन, सरकारी बैंकर का काम, बैंकों के बैंक का काम। फिर आगे है विदेशी विनिमय को नियंत्रित करना, शाख कंट्रोलिंग, आंकड़ों का संग्रहण और प्रकाशन, ये सब काम आरबीआई का है, ठीक है। आरबीआई के नोट निर्गमन विभाग के पास हर समय कम से कम 115 करोड़ मूल्य का स्वर्ण कोष रहना चाहिए। आरबीआई जो नोट का निर्गमन करता है तो उनके पास कम से कम 115 करोड़ मूल्य का स्वर्ण कोष रहना चाहिए, तभी वो निर्गमन कर पाएगा। आगे है पंजाब नेशनल बैंक का स्थापना, तो अठारह सौ चौरानवे में हुआ स्थापना पंजाब नेशनल बैंक पीएनबी। इनका राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था, जुलाई को, ठीक है, उन्नीस में, उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को। पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी में छह बैंकों का हुआ, ठीक है, और उन्नीस सौ उनहत्तर में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। इंपीरियल बैंक का स्थापना 1921 में हुआ। BOB bank of bank of Baroda, ठीक है, बैंक ऑफ महाराष्ट्र, इन सभी बैंकों को मिला के था, बाद में इसको एसबीआई बना दिया गया। ग्रामीण बैंक की स्थापना 2 अक्टूबर 1975, ठीक है, उन्नीस सौ सतासी में ग्रामीण बैंक का स्थापना बंद हो गया। उस समय एक सौ छियानवे बैंक कार्यरत थी, ये समझ लीजिए। ग्रामीण बैंक का स्थापना 2 अक्टूबर 1975 को हुआ था। उन्नीस सौ सतासी में ग्रामीण बैंक का स्थापना बंद हो गया, उस समय एक सौ छियानवे बैंक कार्यरत थे, अभी छप्पन बैंक है, ठीक है। केंद्र, राज्य और प्रवर्तक बैंक का हिस्सेदारी होता है पचास पंद्रह पैंतीस, केंद्र का पचास, राज्य का पंद्रह और प्रवर्तक बैंक का पैंतीस, ये शेयर का हिस्सा है, ठीक है। तो आपको समझ में आ ही गया होगा। तो ग्रामीण बैंक का स्थापना 2 अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर को हुआ, उन्नीस सौ सतासी से ग्रामीण बैंक का स्थापना बंद हो गया। उस समय एक सौ छियानवे बैंक थे, अभी मात्र छप्पन बैंक है। और ये जो ग्रामीण बैंक में हिस्सेदारी की बात है तो केंद्र का पचास फिफ्टी परसेंट, राज्य का पंद्रह और प्रवर्तक बैंक जो होता है उसका पैंतीस परसेंट हिस्सेदारी होता है। तो अभी इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द अपलोड कर रहे हैं। अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके इसे आगे फॉरवर्ड कर दें। धन्यवाद।